मे शाज आपके मन में तनावपूर्ण स्थिती रहे सकती है। मन में बहुत से विचार चल रहे हैं किन्तु उन्हें लागू नहीं कर पा रहे हैं जिस कारण दुविधा हो सकती हैं दूसरों पर भरोसा करना सीखे। परफेक्शन पर इतना थ्यान ना दे कि उससे आपके स्वास्थे, मन की शांती और रिष्टों पर भी नकारात्मक असर हो। सकारात्मक दृष्टिकोर्ण रखने का प्रयास करें। प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र में सहकर्मियों के साथ किसी बात पर तनाव बढ़ सकता है। अपनी सोच सकारात्मक बनाए रखे नहीं तो इससे आपका ही नुटसान हो सकता है। अपनी बातों में गुस्सा ना दिखाए, शान्त रहे, लब, आज रिष्टों में कुछ नकारात्मक्ता के कारण तनाव बढ़ सकता है। बेवज़े किसी पर शक ना करें गेल्थ, स्वास्थे के लिए निरंतर प्रयास करने की आवश्यक्ता है। किसी पुरानी बिमारी से निजात के लिए शरीर और मन दोनों का उपचार आवश्यक है। व्रिशाज आप में भावुक्ता की अधिकता रहेगी जिस कारण मूर्स्विंग होंगे। अपनी भावनाओं पर नियंतरन रखले नहीं तो ऐसी मनध स्थिती में लिए हुए निरणयगलत हो सकते हैं। अपने समय को मत्वदे, आज उसे दोस्तों के साथ व्यार्थ के वार तालाप में नश्टना करें। यदि कोई व्यवसाय आरंब करने जा रहे हैं तो उससे संबंधित दस्तावेज अच्छे से जाचले। यदि व्यवसाय साचेदारी में हैं तो सावधान रहें और सभी कार्यवाही लिखित में करें। ऐसा ना हो अंजाने में आपका नूत्सान हो जाए। प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र में कोई भी दस्तावेज पर हस्ताक्षर करने से फ्ले उसे अच्छी तरह पढ़ ले। आज आंख्मून कर कोई निरने ना ले। काम में आपके कोशल की प्रशंसा होगी। लव, रिष्टों में अपने प्रियजनों का मत्व समझे। उनकी जरूरतों को नजरंदाज ना करें। ऐसे दोस्तों से नाता ना रखें जो केवल आपका इस्तेमाल करते हों मेल्थ। स्वास्थे सामान्य रहेगा। किन्तु बदलते मौसम के कारण कोई रोग परिशान कर सकता है। भीर भार के इलाके से बचें, स्वच्छ पानी ही प्ये। मिथुन, आज का दिन कुछ परिशानी भरा हो सकता है। जैसे जैसे पुरानी परिस्खितियां छूटती जा रही हैं, मन में उदासी मसूस होगी। किन्तु यह एक नए जीवन की और का संकेत भी है। इस बदलाव को खुशी से अपनाएं, जो आपके जीवन के लिए सहायक नहीं है, वह आपसे दूर हो जाएगा। आत्मनिर्भरता की और कदम बढ़ाएं। प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र में बदलाव के कारण परेशानी और तनाव हो सकता है। करियर लाइन बदलने का सोच रहे हैं तो यह समय उसके लिए उत्तम है। लब, आज रिष्टों में कुछ बदलाव और परिवर्तन के कारण परिवार में स्थिती तनाव पूरण रहे सकती है। सोच समझ कर ही कोई बात कहे। किसी पुराने मित्र से रिष्टे सुधारने का मौका मिलेगा हिल्थ। स्वास्थ ये संबन्थी कोई लक्षन आज परिशान कर सकते हैं। इन्हें नजरंदाज ना करें। इनकी जाज करवा कर निश्चिन्त हो जाए। यदि कोई रोग परिशान कर रहा है तो रविवार के दिन दवायों का दान करें। इससे लाब होगा। करकाज किसी भी बात में र्कालम डोल ना करें नहीं तो यह स्वभावाब के लिए भवेश्य में नुक्सान दायक हो सकता है। आए हुए अफसर हाथ से निकल सकते हैं। आजमन और मस्तिष्क में एक नई उर्जाबनी रहेगी। इसे उचित दिशा में लगाए तो सफलता में लगी। जो भी अपने जीवन में चाते हैं उसके लिए उनिवर्स या ईश्वर को धन्यवादे और चमतकार देखें। आज आपको कई अफसर ऐसे मिल सकते हैं जिनसे जीवन में उन्नती हो सकती है। प्रोफेशन, कार्यक शेत्र में आज का दिन लाभदायक रहेगा। जिसके इंडर के लिए आप परेशान थे वह आपको मिल सकता है। लब, पुरानी बातों को याद कर आज बुख मनाने में अपना समय बर्बादना करें। जो बीत गया उसके लिए आप कुछ नहीं कर सकतें। वर्तमान में जीने का प्रयास करें। हिल्थ, स्वास्थे सामान्य रहेगा। आज से आरंप किया हुआ व्यायाम नियम अच्छे फल देगा। सिंग आपके काम समय से पूरे हो जाएंगे। यदि कोई प्रापर्टी खरीदने का सोच रहे हैं तो अच्छी तरह जाज करके ही कोई निरण ऐले। किसी सजजन से मिलने काम पौका मिलेगा जिससे आपके विचारों में सकार आत्मत परिवर्तन आएगा। आज का तिन मन में कुछ चिंताएं बनी हुई हैं जिस कारण आपके काम में फोकस की कमी है। किसी की बात को दिल परन लगाएं अपने आप पर भरोसा रखें। किसी की निंदा से प्रभावित ना हो आपकी योगयता और मेनत में कौई कमी नहीं है। अपना आत्म विश्वास बनाए रखें। लब, जब तक रिष्टों में पारदर्शिता नहीं आएगी तब तक उन में घ्राई भी नहीं आएगी। रिष्टे में कोई कमी नहीं है, केवल अपनी सोच को बदले नेल्थ, स्वास्थे का थ्यान रखे, अपने खाने पीना और व्यायाम के सत्य कोई लापरवाही ना करें. कन्या आज का दिन कुछ परिशानियों भरा रहेगा, बनाई हुई योजनाओं में बाधा आने के कारण मन में बेचानी हो सकती है, किसी भी काम को संपन करने के लिए बहुत मेनत करने की आवश्यक्ता है, किन्तु आपकी यह मेनत जल्दी फल लाएगी, इसलिए हताश ना हो, आपका काम में फोकस बहुत अच्छा बना हुआ है, किन्तु इस कारण अपने परिवार अजनों को अंदेखा ना करें, उनके साथ भी थोड़ा समय बिताने के लिए अवश्य निकालें, प्रोफेशन, नौकरी बदलने का अवसर मिल सकता है, जो आपके लिए अच्छा रह आपकी योग्यता की प्रशंसा करेंगे, आज कार्यभार अथिक रहेगा, लग प्रियजनों के साथ आज थोड़ा समय अवश्य बिताने का प्रयास करें, काम तो इतना मत्पुना दे की उनके लिए समय ना मिले हेल्थ, दवाई के साथ साथ अच्छी दिन चर्या खान पान और व्यायाम आदी पर भी पुरा थ्यान दे, तुला आज का दिन रचनात्मत पुर्जा की अधिकता रहेगी, इसे उच्छित दिशा प्रदान करेंगे तो लाब होगा, इसके साथ साथ आज यह भी आवश्यक है कि आप प्रयास करने के साथ प्रयास को फलित होने का भी मो केवल अपने व्यवहार में सहयम बनाए रखे, प्रोफेशन, कार्यक शेत्र में आज बास से प्रशन सा मिलेगी और स्कर्मियों से पूरा स्योग मिलेगा, लब, परिवार की जरूरतों को पूरा करने के साथ साथ अपने लिए भी थोड़ा समय निकाले, निल्थ, स्वास् व्रिश्चिक आपको परिस्थित्यों में स्थिर बनाए रखे, किसी की बातों से इतना प्रभावित ना हो की आपकी स्थिरता पर असर पड़े, दूसरों के विचारों को सुने पर ग्रहर्णवाही करे जो आपको उचित लगता हो, मन में आपके बहुत सी इच्छाए हैं इन्हें नकारने की बजाए स्वीकार करें, तभी मन में शांती की भावना आएगी नहीं तो यह त्वन्द बना रहेगा प्रोफेशन, आज अना वश्यक्स कर्मियों से वार्तालाप ना करें नहीं तो आपकी बात किसी गलत प्रसंग में पेश की जा सकती है लब, प्रेमी के साथ समय बिताने को मिलेगा, विवहा संबंथी कोई भी निरने आज ना ले, बिना बढ़ों की सलहा के कोई निरने ना ले नेल्थ, नंगे पैर खास पर चलने से स्वास्थे लाभ होगा, अपने मन में स्थिर्ता और शांती बनाए रखने के लिए अपने जीवन का हिस्सा बनाए, धनु आज पर स्थिती आपके अनुसार नहीं होगी परन्तु इतनी बुरी भी नहीं कि आपको कोई परिशानी हो, वियर्थ चिन्ताओं में आज का तिन खराबना करें, अपनी उर्जा और आईदी आज को उचित लिशा में लगाए, पु किसी बात के कारण आपके मन में परिशानी उत्पन हो सकती है, घबराए ना, जल्दी परिस्थिती आपके अनुकूल हो जाएगी, लब, एजन के साथ किसी बात पर तनाव हो सकता है, छोटी छोटी बातों को दिल पर ना ले, बीती बातों को याद करके अपने वर्तमान के रिष्टों को खराबना होने दे नेल्थ, स्वास्थे सामानने रहेगा, तनाव से बचे, गोसम के कारण कोई रोग परिशान कर सकता है, अपना फ्यान रखे, मकर आज आप में रचनात्मक उर्जा की अधिकता रहेगी, इसे उचित दिशा में अवाश्य लगाए, आज किसी भी प्रकार का रचनात्मक कार्या करें जो आपको अपसंद हो जैसे की लेखन, चित्रकारी, डांस, कुकिंग, इत्यादे, इससे आपके मन में संतोश की भा काम ना बढ़ेगी, और स्वास्थे लाब भी होगा, आपके काम में भी फोकस बढ़ेगा, और काम की कुर्णवत्ता में भी सुधार होगा, आज किसी प्रकार से दान जरूर करें, प्रोफेशन, आज कार्यक शेत्र में दिन अच्छा रहेगा, काम का फल मिलेगा, लेकिन आपके फोकस में कुछ कमी हो सकती है, अपने मूर स्विंग नियंतरण में रखे, लब प्रियाजनों के साथ अच्छा समय बिताएंगे, किसी प्राप्रतिक वातावरण में जाने का मौका मिलेगा, अविवाहितों के लिए आज अच्छा रिष्टा आ सकता है, इस ओर थ्य कुम्भाज किसी परिस्थिती को अंदेखा करने का प्रयास ना करें, उसका जितनी जल सामना करेंगे तभी उसका हल निकलेगा नहीं, तो परिस्थिती और भी बिगड़ती जाएगी, यदि किसी की बात आपको अच्छी नहीं लगी, तो मन में बदले की भाहना रखने की बजाए उस व्यक्ति से साफ साफ बात करें, आज किसी की बातों में ना आये, किसी और की बात पर सोच विचार करके ही भरोसा करें नहीं, तो आपको धोखा हो सकता है, प्रोफेशन, यदि किसी की बात या नियत पर शक हो तो अपने अंतर्मन की आवाज आवाशे सुने औ और उस पर अमल करें, लब, प्रियाजनों के साथ किसी बात को लेकर अनबन हो सकती है, जिसके चलते रिष्टों में कटुता आ सकती है, हेल्थ, किसी भी लक्षन को अंदेखा ना करें नहीं, तो वह भव्यश्य में परिशानी का कारण बन सकता है, में आज का तिन किसी बात को लेकर चिंतित ना हो, यदि कोई परिशानिया चल रही है तो वे जल भी हल हो जाएंगी, असमंचस की स्थिती हो सकती है, बिन भन सोच विचार के कोई निरणय ना ले, किसी एक सपर ह्या काहुन सलर से सलहा करें, किसी पुराने जानकार से मुला कात हो सकती है, तो आपको किसी नए अफसर से अवगत करवाएगा, आज किसी बात को लेकर परिशानियों से घेरे रहेंगे, यदि कोई निरणय लेने में दुविधा हो रही हो, तो किसी से सलहा करें, अपनी अंतरात्मा की आवाज अवाशे सुने, आज अपनी भाव उकत पर नियंतरन रखे, प्रोफेशन, आज काम में मन नहीं लगेगा, करियर के चुनाव के लिए किसी की सलहा अवाशे ले, कोई भी निरणय आज अपने आपनाले नहीं, तो गलती हो सकती है, लब, प्रियाजनों के साथ किसी बात पर तनाव उत्पन हो सकता है, परेशान होन पर नाज का दान करें, स्वास्थे में लाव होगा